अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज Rubina Ansari Kitchen में आपके लिए जल्दी से बन जाने वाला मीठा तैयार कर रही हूँ। ठंडा ठार। मैंने तीन पाव दूध लिया था, tetra Pak दूध है और उसे थोड़ी देर से मैंने चूल्हे पे रख के पकाया है। अच्छा खासा पक गया है, थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अब इसमें मैं क्वार्टर कप चीनी का डाल रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। देखिए कितना अच्छा खासा पक गया है, बलाई भी इसमें आ रही है। यहाँ मैंने आधा कप दूध अलग से लिया है और इसमें मैं तीन tbsp custard के डालूँगी। मैंने इस वक्त मैंगो कस्टर्ड लिया है, आप किसी भी फ्लेवर का कस्टर्ड ले लीजिएगा। आप कस्टर्ड मैंने इस दूध में अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और इसे चलाते हुए डालूँगी। चलाते हुए इसलिए डालूँगी कि इसमें लम्स बन जाते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मैं इसे लो मीडियम लो फ्लेम पर छः से आठ मिनट तक पकाऊंगी ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए और ये गाढ़ा भी हो जाए। तो देखिए व्यूवर्स कितनी अच्छी तरह से ये पक रहा है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। देखिए व्यूवर्स कितना अच्छा गाढ़ा हो गया है। अब हम चलते हैं इसे लेके। व्यूवर्स ये थोड़ा सा ठंडा करके मैंने इस सर्विंग बोल में डाला है, जिसमें मैंने तकरीबन चार केलों को काट के स्लाइसेस की शक्ल में सेट कर दिया था। अब मैं ऊपर भी केले के स्लाइसेस से इन्हें डेकोरेट कर रही हूँ। कुछ थोड़ा सा ड्राई फ्रूट भी मैंने काटा है जो मैं ये यहाँ डाल रही हूँ, काजू, पिस्ते और बादाम है। तो देखिए कितना अच्छा सा आपके लिए मैंने कस्टर्ड तैयार कर लिया है। अभी भी ये गाढ़ा सा है, इसे आप फ्रिज में रखिएगा तो ये और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो लीजिए व्यूअर, देखिए कितना गाढ़ा सा है। मैंने आपके लिए ठंडा ठार ठंडा सा कस्टर्ड तैयार कर दिया है, Banana Custard. इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। यकीनन सबको बहुत पसंद आएगा। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम और अल्लाह हाफिज़।